हलो फ्रेंड्स आइम अप्रती वेलकम बेक टू आर चैनल प्लांट से स्पेस सबसे पहले बात करते हैं जनमास्ट मी की सजावट की कल जनमास्ट मी का त्योहार था आशा है आप सभी ने काफी दूमधाम से मनाया होगा बहुत सी डेकुरेशन की होगी बहुत सी तैयारियां क होंगी हमने भी कुछ सेयारियां की थी कुछ डेकुरेशन की थी जो हम आप से शेयर कर रहे हैं अगर अच्छी लगें तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा बहुत से लोग आज भी सेलिब्रेट कर रहे हैं तो जनमास्ट मी पर की उनको भी हार्दिक शुब काम की साथ प्रूटन प्लांट कीजिए और अपने चारों और हरियाली बढ़ाइए तो हमने भी अपने गार्डन से कुछ फूल लिए हैं वैसे हम फूल लेते नहीं हैं में फूल तोड़ना पसंद नहीं गार्डन के जो रोज की पूजा होती है उसमें हम विंका या प्राजि अब आते हैं अपने आज के टॉपिक पर जो होगा गिलहरी से डिलेटेड इसके बारे में आज हम आपको कुछ बताएंगे जो सुनकर शायद आपको अच्छा ना लगे तो यह वही गिलहरी है जो हमारे पास आती है यह पिंगू भी नहीं है यह मौसी भी नहीं है उसकी यह मदर स्क्वेरल है जो हमारे पास आती थी हाथ में बैटकर खाना खाती थी हमारे कपड़े पकड़कर उपर चड़ जाती थी बहुत अच्छा लगता था इसका जो टच होता था वो बहुत ही अच्छा लगता था अब आप सोचेंगे हम था का यूज क्यों कर रहे हैं तो था इसलिए यूज कर रहे हैं क्योंकि अब यह गिलहरी हमारे बीच नहीं है तो बहुत याद आती है इसकी बहुत दिन हो चुके हैं लेकिन आज हमने सोचा आप से शेयर करते हैं इसकी यह वीडियो थी यह हमने इसलिए बनाई थी हमने यह सोचा था कि आजकल एक वीडियो काफी जादा है वाइरल है जिसमें एक गिलहरी पानी मांग रही है वहाँ पर जैसे पार्क में गूमने जाते हैं तो वहां से लोगों से पानी मांग रही है वहाँ जोड़ जोड़ कर तो वह तो ऐसा इसलिए कर रही है क्योंकि वहाँ शायद आस-पास पानी नह लेकिन इन्हें पता है कि पानी एक जगे रखा हुआ है मिल जाता है टाइम से इन्हें जब भी प्यास लगती है इन्हें पता है इन्हें उसी जगे जाकर पानी पीना है और आराम से पानी इनको मिल जाएगा तो इसने बॉटल से पानी नहीं पिया तो हमने सोचा था यह तब पहले भी आपसे काफी जाधा शेयर कर चुके हैं लेकिन अभी एक कुस दिन पहले हमने आपको बताया था कि अपने बच्चे को लेकर आई थी तो शायद यह इसलिए लेकर आई होगी कि इसे पता चल गया होगा कि मैं आप नहीं रहूंगी शायद यह हमारा एक सोच है कि जि दीरे हमने आदत बनाई है अभी हलका सटच करना उसने मतलब टच करने देना उसने शुरू कर दिया है तो कभी उसकी वीडियो भी हम आगया आपसे शेयर करेंगे लेकिन इसके जाने का काफी जादा दुख है क्योंकि यह गीलहरी हमसे काफी जादे अटेश थी बहुत Livdy दर बना रही थी जिसकी वीडियो भी आधी है तो वो भी हम आपसे शेयर करेंगे आगे जल्दी ही तो उसमें क्या है इसने घर मनाना शुरू किया था भी कुछ दिन पहले ही तो यह हमारे सामने नहीं गई अचानक ही चली गई क्योंकि यह तो पता था कि एक ना एक दिन चली यह तार पे जा रही होगी आजकल तार पे ही चलती थी क्योंकि जैसे हमने बताया है हमारे हापर रोड बनी थी तो काफी जादे बाइक साती थी तो यह नीचे रोड पर नहीं चलती थी तो एक्सिडेंट में तो यह नहीं मरती थी तो यह अचानक ही मर गई या तो यह तार раз- लड़ाई हvasive तो सकता है इन में लड़ाई हुई हो कि की सुबधे का ही समय था यह नीचे गिरी हुई हमें मिली हमें मिली नहीं मिली पापड ममी को मिली तो फिर उन्होंने इसको देखा क्योंकि सबस्क्त में LAPOON हुए टैप State तो उन्हों ने सोछा हो सकता है यह अलडड़ी दूसरी हो उन्हों नहीं सामने भी नहीं भूलाया इसके क्योंकि शायद पापा को लगा थै कि हमें दुख होगा और सुबह का समय था इत सब लोग सोय हुए रहते हैं तो फिर उन्होंने इसको मिट्टी में दबा दिया, क्योंकि जिक्ती भी गिलैरिया होती है, guilty या कुछ बीचानवर होता है, अगर वो मर जाता है, तो उसे इसको मिट्टी में दबाना ही पक्षी लेसा murmur, या कोई इस पे कीड़े लग जाएंगे चीटियां लग जाएंगे क्योंकि यह उपर से नीचे गिरी थी तो इसके पेट में चोट लगी होगी और फिर मुझे भी खून आया था तो उसमें चीटियां लग रही थी तो फिर इसको मिट्टी में दमाना ही सही था जिससे इसकी एक तरह से दुर्गती ना हो और यह ठीक रहे तो फिर भी हमें नहीं मिल पाई तो इसकी पहचान अगर यह मुझे मिलती तो मैं इसकी पहचान कर लेती तो कोई बात नहीं अब तो हमारे साथ नहीं है अब हमारे गार्डन में पिंगु भी आने लगा है तो जल्दी ही हम उसकी वीडियो आप से शेयर करेंगे और आपको यह मदर स्क्वेरल कैसी लगती थी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएए थैंक्यू हुआ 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 हुआ